पहली तस्वीर, दूसरी तस्वीर और ये दीसरी तस्वीर ये तस्वीरे उस जिला जेल की है जहांके अपराधी बे खौफ, बे धड़क, बे परवायश करते हैं कहने को तो ये जिला जेल है लेकर अपराधियों के लिए किसी एश्गा से कम नहीं है शाषन, प्रिशाषन, भले ही जेलों में कानून के राज होने का दावा करता है लेकिन असल में आज ही उत्तरपदेश की जेलों में अपराधियों का ही राज है और बोलबाला की दारू, सिग्रेट, गोलिया और हतियार यतना ही नहीं पूरे ठाट भाट के साथ फोन का इस्तमाल देखते हो ये नजारा किसी पार्टी या जश्ट का नहीं वल्के राइबरेली जिला जेल का है अजादी को बया करती है तस्वीरे कहीं और की नहीं वल्की यहां पर कई धाराओं के कुख्यात अपराधियों की यूपी के जेलों में अपराधियों की मनवानी का एक और वीडियो सामने आया है और इस बार मामला राइबरेली जिला जेल का है पोन से बात कर रहा ही अपराधी अंशु दुख्षित है सीतापुर, लखीनपुर, लखनओ, भर्दोई, राइबरेली, प्रताबगड, इलाबाद का वो अपराधी है जिसने लूप, हत्या, सुपारी के लेंग जैसी तमाम बारदातों को अन्जाम दिया लखनाओ विश्विदाले के छात्र नेत्या, विनोत्तर पार्टी के हत्या में भी अंशु दुख्षित का ही नाम सामने आया वहिए अंशु दुख्षित के साथ, वीडियो में नजर आ रहे दूसे अपराधी भी, अजीत चौबे, श्रिंगार सी, सहराब और निखिल सोन कर थे जेल के अंदर हो रही इस रंगीन पार्टी पर, जब राय बरेली के जेल अधिक्षत में बात की गई, तो बताये गया कि मामला उनके संग्याल में है करागार में कुछ सातर किस्ट के बंदी बंदी, इनके बारे में हम लोगों को पुप्यार रिकोडिन रही थी, इनकी गत्विद्या सामान नहीं है, कुछ अवायधानिक एक्टिव्टीज में लोग लगे होए थे, तो बंदी पहन दोगों नहीं से ट्रांसफर किया, त्रा मज़े की बात है किस जेल में मनमाना खाना भी है, और रंगदारी वसूरले के लिए फोन भी, यानि रायबरिली जेल की ये बैर रखना हो गई, अंशु दिक्षित का अपना अड़्डा है, जहां जब चहां जो चहां उन्हें मोहिया हो रहा, बात यहीं खत्म नहीं होती, जिला जेल में खाने के नाम पर भी खेल होता है, जहां दाल कम पानी जादा मिलता है, रोटी ऐसी जिसे तोड़ने के लिए दान भी मजूद चाहिए, जेल में होटल ऐसा है जो 25 रुपाय में एक पराठा दे जाता है, मतलब एक तो महंगा ऊपर से क्वालिटी जीरो, लेकिन इस सोर ना तो कभी जेल प्रशाशन ने देखा और ना ही सरकार ने, राइबरिली जेल का सामने आया ये वीडियो बता रहा है कि कैसे उत्तरप्रदेश की जेलों में अपराद की दुनिया के बड़े नामो के लिए वो सब सुर्धाय मिलती हैं, जो किसी कानून के किताब में अपराद माना जाता है, अब ऐसे में सवाल उठता है कि अगर जलाकों के अंदर ही रहने वाले अपराद ही मनमानी कर रहे हैं, तो फिर इनके उपर लगाम कसने का दावा क्यों किया जाता है, इटीवी भ